Module 121, Treatment of Selective Mutism Disorder, Family Therapy. So now we will discuss about the family therapy. अब फैमिली थेरेपी को डिस्कस करना क्यों ज़रूरी है? उसको डिस्कस करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम ये बात करते हैं कि जो फैमिली फंक्शनिंग है सर्टन टाइम वो डिस्टर्ब होती है। अब फैमिली फंक्शनिंग जब डिस्टर्ब होती है तो उसके अंदर हम स्ट्रक्चरल फैमिली थेरेपी की बात करते हैं। स्ट्रक्चरल फैमिली थेरेपी की जब हम बात करते हैं तो उसके अंदर हम दो चीज़ों की ज़्यादा बात करते हैं। Number one is the boundary and number two is the hierarchies. हम ये कहते हैं कि जब भी किसी फैमिली के अंदर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं तो उसकी वजह ये होती है कि सर्टन टाइम जो बाउंड्रीज़ हैं वो डिस्टर्ब हुई होती हैं और सर्टन टाइम जो फैमिली की हायरार्किकल सिस्टम है यानी पावर किसके हाथ में ज़्यादा है वो डिस्टर्ब होता है। अच्छा, अब बाउंड्रीज़ की जब मैं बात कर रही हूँ तो उसका क्या मतलब है? बाउंड्रीज़ का मतलब ये है कि आपने अपनी बाउंड्रीज़ इतनी रिजिड डेवलप कर ली हैं कि आप किसी और सिस्टम को इन ही नहीं होने देते, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पर आ, मदर जो है वो किसी भी आ, बाहर के बंदे को घर में नहीं आने देती, ठीक है, या फादर इस चीज़ को पसंद नहीं करते कि घर के अंदर कोई आए, तो बच्चे का जो सोशल इंटरेक्शन है वही लिमिटेड है, ठीक है। या अगर कहीं बाहर गए हैं तो बच्चे को ये ख़ास तौर पे कहा जाता है कि आपने आ, किसी दूसरे शख्स से बात नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? Because लोग जो होते हैं उन पर ट्रस्ट नहीं किया जाता, दे वर आउटसाइडर, या ये कहा जाता है कि आप कोई ऐसी बात कह दोगे जिससे वो एम्बेरस हो जाएंगे। तो इस किस्म की जो चीज़ है जब इतनी रिजिड बाउंड्रीज़ बना दी जाएं कि जहाँ पे सोशल इंटरेक्शन ही लिमिटेड हो जाए, तो इस तरह के इन्वायरमेंट में बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि बच्चा जो है वो सेलेक्टिव म्यूटिज़म एक्सप्रेस करे। तो सबसे पहले पेरेंट्स को ये बताने की ज़रूरत होती है कि बाउंड्रीज़ को रीडिफाइन किया जाए और उनको फ्लेक्सिबल किया जाए, ताकि जो बच्चे की डिपेंडेंसी है जो कि मदर के ऊपर या फादर फिगर के ऊपर बहुत ज़्यादा है वो कम हो सके, ठीक है। दूसरी बात हम करते हैं हायरार्की की। अब हायरार्की का क्या मतलब है? यहाँ पर आमतौर पे ये कहा जाता है कि जो बच्चा होता है उसकी अपनी मदर के साथ एनमेश्ड बाउंड्री होती है, ठीक है। एनमेश्ड बाउंड्री का क्या मतलब होता है कि they were very much into each other. बच्चे ने हर बात माँ से पूछ के करनी है और माँ की तरफ से भी ये रूल है कि the child should ask from the mother, ठीक है। तो जब इस किस्म का एक अनमेश्ड बाउंड्री आपको नज़र आएगी तो वहाँ पर मेन चीज़ क्या होगी कि जो फादर है वो पैसिव होगा, यानी फादर उस आ, के अंदर किसी किस्म का इंटरेक्ट नहीं कर रहा होगा, उसका कोई फंक्शन नहीं होगा।
अब वो चूँकि एक अनइवन बाउंड्री होगी, एक अनइवन हायरार्की है जहाँ पे सारी पावर मदर के हाथ में है और जहाँ बच्चा जब मैनिपुलेट करता है तो वो बाउंड्री मैनिपुलेट भी हो जाती है, तो वहाँ पर फिर ये होता है कि फादर को दोबारा से पिक्चर में लाया जाता है। वहाँ पर फादर को ये एक्सप्लेन किया जाता है कि उसने मदर को भी सुनना है और उसने बच्चे को भी सुनना है। अब आम तौर पे फादर फिगर जो होती है वो पैसिव क्यों होती है? उसकी वजह ये होती है कि मोस्टली फादर्स जो होते हैं, जो मदर की इनसिक्योरिटीज़ होती हैं या इमोशनल डिस्टर्बेंसेस होती हैं, वो उनको अटेंड नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से जो मदर का ज़्यादा रिलेशनशिप है वो बच्चे के साथ डेवलप होना शुरू हो जाता है और बच्चे के साथ उसकी बाउंड्री जो है वो अनमैच्ड होना शुरू हो जाती है। और चूँकि बच्चे को भी वो प्रॉपर टाइम नहीं दे रहा होता, जिसकी वजह से जो मदर और चाइल्ड की बाउंड्री है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाती है। तो वहाँ we need to be explain the father कि उन्होंने दोबारा से पोजीशन में आना है, मदर को भी सुनना है और बच्चे को भी टाइम देना है, ताकि जो ताकि जो हायरार्की की पोजीशन है, ताकि जो पावर की पोजीशन है वो बैलेंस आउट हो सके। तो इस तरह जो स्ट्रक्चरल फैमिली थेरेपी है वो हेल्प करती है इस किस्म के डिसऑर्डर्स को डील करने में। Thank you.